Hello everyone, good morning to all of you. तो फाइनली वो दिन आ चुका है और फाइनल राउंड का रिजल्ट भी आएगा। फर्स्ट राउंड हुआ, सेकेंड राउंड हुआ, फाइनल राउंड भी हुआ, हो गया और सबने काउंसलिंग भी कर दिया। उसके बाद आपको पंद्रह तारीख को सीट अलॉटमेंट होगा, पर सारे रिजल्ट एक दिन बाद ही आए हैं। जैसे कि फर्स्ट राउंड का भी एक दिन बाद आया था, दो तारीख का डेट मेंशन हुआ था पर तीन को आया। फिर आपको सेकेंड राउंड का दस को मेंशन किया गया था पर ग्यारह को आया। और थर्ड राउंड को देखिए पंद्रह को मेंशन किया गया। आप देखिए आज आ जाता है कि नहीं, मेरे ख्याल से एटी परसेंट रखिए कि आ जाना चाहिए। अगर नहीं आएगा तो कल तो डेफिनेटली आ जाएगा। मैं इसलिए एटी परसेंट रख रहा हूँ, दोनों काउंसलिंग के अकॉर्डिंग एक दिन बाद ही आया है। और डिप्लोमा का भी जितने भी काउंसलिंग हुए थे एक दिन बाद ही हो रहे थे। आ, आ जाता है आज तो अच्छी बात है। और रिजल्ट कितने बजे आएगा तो आपको भी पता है, पाँच छः बजे के बाद ही आता है। पाँच छः बजे के बाद आएगा, आपको दस बजे के अंदर में आ ही जाते हैं रिजल्ट। तो ये अपडेटेड काउंसलिंग शेड्यूल है। जब सेकेंड राउंड का रिजल्ट आया हुआ था तो वही अनाउंस किया गया था, तो आप देख सकते हो। तो यही होने वाला है आपका, पंद्रह तारीख को रिजल्ट आएगा, फिर पंद्रह से सत्रह के बीच पे आपको पेमेंट करना है। उसके बाद उसी में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और आपको सीट फ्रीज कर देना है। आप जो अपग्रेड किए होंगे और जो अपग्रेड नहीं भी किए होंगे उनको फर्स्ट मतलब थर्ड राउंड में सीट मिल रहा है तो आप सीट फ्रीज कर दीजिए, जो मिल रहा है वो ले लीजिए, क्योंकि अब डायरेक्ट होगा स्पॉट राउंड। स्पॉट राउंड में तो भाई साहब बहुत मुश्किल रहता है मिलना सीट, क्योंकि जो कोर्स मिल जाए उसके बाद आपका उसमें अपग्रेड अपग्रेड का कुछ ऑप्शन नहीं रहता है। तो मेरे ख्याल से आपको रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपग्रेड कर दीजिएगा। तो पहले अभी अलॉटमेंट लेटर का वेट कीजिए, अलॉटमेंट लेटर आता है ना तो उसके बाद हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस कर लेंगे। और बैलेंस फी पेमेंट जो बचेगा, जिनका जिनका बचा है फर्स्ट राउंड में जिन्होंने पे कर दिया था, सेकेंड राउंड में जिन्होंने पे कर दिया था, उनको सत्रह से उन्नीस तारीख के बीच में नीचे डेट भी मेंशन किया गया है, तो अब उसी के बीच में आपको पेमेंट करना होगा। और जो लोग सीट को कैंसिल करना चाहते हैं, चाहे दूसरे यूनिवर्सिटी वगैरह में आपने एडमिशन ले लिया है तो वो चाहते हैं कि मैं सीट को कैंसिल कर दूं, मेरा फीस आ जाए, तो आपको इक्कीस नवंबर तक को आपको फुल रिफंड मिल जाएगा। अगर आप कैंसिल करते हो तो। उसके बाद कीजिएगा तो नहीं मिलेगा, तो उसी उसी से पहले आप कर लीजिएगा। तो यही कुछ मोटा मोटी आपका होने वाला है। तो अभी तो कंसंट्रेट कीजिए, और जिनका जिनका नहीं आया है हो जाए। और काफ़ी लोग वेट भी कर रहे थे, बहुत लोग का हुआ नहीं है, बहुत लोग का दो हज़ार रैंक है, बारह सौ रैंक है, फिर भी हुआ नहीं। तो आइए देख लेते हैं पोर्टल पे कैसा आएगा जब रिजल्ट आएगा। तो देख सकते हो ये अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा और कोर्स प्रेफरेंस का ऑप्शन तो आएगा नहीं अब, क्योंकि ये तो पहले पहले राउंड का है, तो मैं वैसे ही दिखा रहा हूँ। जिनको नया मिलेगा उसको एडमिशन पेमेंट भी आएगा, तो वो अपना पेमेंट वगैरह कर देंगे।
और जिनका अलॉटमेंट लेटर आएगा वो क्या कर लीजिएगा, हाँ, जो प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा उसको रख लीजिएगा, फिर एप्लीकेशन का भी प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा और जो भी कोर्स मिल रहा है उसको फ्रीज कर दीजिएगा। तो चलिए यही इन्फॉर्मेशन आपको देना था। तो जैसे आता है फिर अलॉटमेंट लेटर आता है सबका तो मैं बता दूंगा। होप आज आ जाना चाहिए और मेरा तो पूरा पूरा ख्याल है कि आज आ जाना चाहिए, अगर नहीं आता है तो कल तो डेफिनेटली आ जाएगा। तो यही है। तो चलिएगा, होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा कितने बजे रिजल्ट आ रहा है। तो फिर से बता दे रहा हूँ, छः बजे, पाँच छः बजे के बाद ही आएगा, दस बजे के बीच में आपका रिजल्ट आ जाने वाला है। तो ये इन्फॉर्मेशन देना था। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं कोशिश करूँगा आपको हेल्प करने के लिए और मेरा कोशिश रहता है सबका रिप्लाई किया जाए। तो चलिए बाय ऑल ऑफ you.